हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। प्यारे दर्शकों, इस तारीख को लगने जा रहा है साल का आखिरी चंद्र ग्रहण। तो कहाँ कहाँ दिखाई देगा, इसका सूतक काल क्या है, कितने बजे ग्रहण दिखाई देगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो सूतक काल के समय क्या नहीं करना चाहिए, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि यह जानकारी सभी को मिल सके। तो इस साल मई के महीने में 5 तारीख को पहला चंद्र ग्रहण लगा था। यह वैशाख पूर्णिमा का दिन था। यह चंद्र ग्रहण भारत में नहीं दिखाई दिया था, लेकिन अब 29 अक्टूबर को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण जो पूरे भारत में नजर आएगा। साल के पहले चंद्र ग्रहण के करीब छः महीने बाद दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण होगा, जिसकी अवधि एक घंटे सोलह मिनट की होगी। यह इसलिए भी खास है क्योंकि इस साल के सभी ग्रहणों में अकेला ग्रहण होगा जो भारत में दिखाई देगा। तो आइए जानते हैं सूतक काल कब लगता है। तो चंद्र ग्रहण लगने के बाद 9 घंटे पहले से ही सूतक काल शुरू हो जाता है। सूतक लगने के तुरंत बाद मंदिरों में कपाट बंद कर दिए जाते हैं और पूजा पाठ पर रोक लग जाती है। इस बार चंद्र ग्रहण का सूतक काल 28 अक्टूबर की दोपहर दो बजकर बावन मिनट से शुरू हो जाएगा। तो बता दें कि चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर को लगेगा। उस दिन रविवार है। यह भारत में रात को एक बजकर छः मिनट से दो बजकर बाईस मिनट तक ही रहेगा। भारत के अलावा यह चंद्र ग्रहण Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan, Saudi Arab, Thailand, Australia, Japan, Mongolia, चीन, ईरान, सूडान, इराक, तुर्की, अल्जीरिया, अफगानिस्तान, भूटान, रूस, Nepal, Kazakhstan, Germany, Poland, Nigeria, दक्षिण Africa, Italy, Ukraine, France, Norway, Britain, Spain, Sweden, Malaysia, Indonesia और फिलीपींस में देखा जा सकेगा। तो आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण के पीछे वैज्ञानिक तथ्य क्या होता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक साल में दो बार पृथ्वी, सूर्य और चांद एक सीध में आ जाते हैं। इस दौरान सूर्य की रोशनी चांद पर नहीं पड़ पाती है, जिससे हमें धरती से चंद्रमा नहीं दिखता है। इसे ही चंद्र ग्रहण कहा जाता है। पृथ्वी और सूर्य की कक्षा बदलने पर सूर्य की किरणें फिर चांद पर पहुंचने लगती है, फिर वह हमें नजर आने लगता है। तो जी हाँ, ये थी अहम जानकारी।